नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूं आपके साथ सुभाष कौड़। आज हम बात करेंगे राजधानी देहरादून की राजपुर विधानसभा सीट की। इस सीट से दो दिग्गज खिलाड़ी, एक भाजपा के और कांग्रेस के। जी हां, भाजपा से विधायक खजान दास और कांग्रेस के पूर्व विधायक राजकुमार चुनाव के मैदान में तो उतरे हैं, लेकिन आखिरकार जनता के बीच किन मुद्दों को लेकर ये दोनों पहुंचेंगे, ये आज आपको दिखाने की हम कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले दिखा दें कि आखिरकार खजान दास किन मुद्दों को लेकर फिर जनता के बीच उतरने जा रहे हैं। Uttarakhand में आचार संहिता लगने के बाद चुनाव की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। हमारे साथ राजपुर के विधायक खजान दास जी मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे कि आखिरकार राजपुर में किस तरीके से वो इस बार फिर विजयी होंगे। सर, पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिरकार पाँच सालों में राजपुर की जनता को आपने सबसे पहले तो क्या दिया और क्या वजह है कि राजपुर की जनता एक बार फिर आपको चुनकर विधानसभा पहुंचाए।
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपका धन्यवाद करना चाहूँगा कि आपके चैनल के माध्यम से आ, जो आज इंटरव्यू हो रहा है उसके लिए आपका शुक्रिया। विशेषकर राजपुर विधानसभा के अंतर्गत मैं उस जनता का भी ऋणी हूँ, कर्जदार हूँ कि मुझे विधायक बनाया, मुझे चुना और अपना आशीर्वाद दिया और मैं दिल से उनका आभार व्यक्त करता हूँ। राजपुर विधानसभा के लिए जो मेरा कर्तव्य था, जो मैंने उस समय चुनाव के दरमियान जो वादा किया था, उसके तहत कोशिश की कि मैं उस वादे पे खरा उतरूं। जैसे कि चाहे आप सड़कों का देख लीजिएगा, चाहे आप जो विद्युत लाइन मलिन बस्ती पे बहुत लंबे समय से जो गुजर रही थी तैंतीस के वी की लाइन, उस लाइन से बहुत बड़ा फर्क पड़ा था, क्योंकि कांग्रेस की सरकार ने अपने अपने छतों से तो उसको हटा लिया था, किंतु आम लोगों की छत से नहीं हटाया गया था। सबसे पहले मैं जब चुन करके आया तो उस विद्युत लाइन को हटाने का काम किया। उसमें विधायक निधि से पचास लाख रुपए दिया और बाकी पैसा माननीय मुख्यमंत्री जी की घोषणा के तहत दिया गया। आ, करीबन एक करोड़ छियासठ लाख रुपए का खर्चा उसमें आया। सबसे पहला मेरा ये वर्क था, उसको मैंने पूरा किया और मुझे खुशी है कि जिस लाइन से पांच लोग, निर्दोष लोग आ, उस के चपेट में आए थे, उनकी मौत हो गई थी, अब उस लाइन अब हट गई है। तो मुझे इस बात को खुशी है कि वो काम मैंने किया।
लेकिन सर, एक बड़ा सवाल ये भी है कि कांग्रेस आरोप लगाती है कि राजपुर एक पॉश एरिया है और कहीं ना कहीं जो विधायक हैं राजपुर के, उन्होंने उस क्षेत्र में बेहतर काम नहीं किया। स्मार्ट सिटी के नाम पर सड़कें खुदवाई, उसके बाद फिर उसमें सीमेंटेड बना दिया, जो बेहतर सड़कें थी उनका बुरा हाल कर दिया।
देखिए, बड़ा दुखद विषय है कि कांग्रेस के लोग इस प्रकार के आरोप लगा रहे हैं। नाच न जाने आंगन टेढ़ा। राजपुर विधानसभा देहरादून का हृदय है। कुल मिलाकर के राजपुर विधानसभा में सभी तबके के लोग निवास करते हैं। इसमें हाईएस्ट क्लास के लोग भी रहते हैं, मीडियम क्लास के लोग भी रहते हैं और गरीब लोग भी इस राजपुर विधानसभा में निवास करते हैं। स्मार्ट सिटी का जहाँ तक सवाल है, स्मार्ट सिटी का काम चरम सीमा पर है, वो चल रहा है, काम में किसी प्रकार की कोताही नहीं है। एक साल के अंतराल में आने वाले समय में ये काम दिखेगा। इनको अपने चश्मे का नंबर बदलना पड़ेगा कांग्रेस के लोगों को जो इस प्रकार का आरोप लगा रहे हैं, और तब फिर देखना पड़ेगा। बहुत सारा काम हुआ भी है और बहुत सारा काम अभी करने को बाकी है।
सर, एक देखा गया कि स्वास्थ्य सुविधाओं पर आपने इस बार खास ध्यान दिया और अस्पतालों में बेहतर मशीनें भी दी। क्या लगता है कि कोविड के बाद से ही ये चीज़ें हुई हैं या आपकी सरकार या आप चाहते थे कि आपकी विधानसभा में बेहतर स्वास्थ्य सुविधा बने?
हाँ, सबसे पहले तो मैं कहना चाहूँगा कि दून अस्पताल पूरे ही उत्तराखंड का एक मानव अस्पताल था। दून अस्पताल को पूर्व की सरकार ने दून मेडिकल कॉलेज में तब्दील कर दिया था, जिसके लिए बहुत बड़ी परेशानी हो रही थी। पेशेंट कहाँ जाते, पूरे यहाँ पर उत्तराखंड के पेशेंट ही नहीं अपितु जो सीमांत जिले हैं हमारे uttar pradesh के, वहाँ के भी पेशेंट यहाँ पे आते हैं। हिमाचल प्रदेश से चाहे पांवटा साहिबा हो, जो नज़दीक सिरमौर जिला है, वहाँ के भी पेशेंट यहाँ पर आते थे। किंतु जिला अस्पताल नहीं होने के कारण बहुत बड़ी परेशानी थी। मैं जब चुन करके गया तो सबसे पहले मैंने विधानसभा में इस बात को रखा कि जिला अस्पताल होना ही चाहिए। माननीय मुख्यमंत्री जी ने और हमारी सरकार ने इस बात को माना और जिला अस्पताल के लिए उनतालीस करोड़ से ऊपर की धनराशि स्वीकृत की और आज पंडित दीनदयाल अस्पताल जो है, कोरोनेशन अस्पताल, वहाँ पर जिला अस्पताल बनाया गया है, सौ बेड का अस्पताल बनाया गया है। और ऐसा ही नहीं, कुल मिलाकर के देखा जाए तो वहाँ पे मैंने अपनी विधायक निधि से चौरासी लाख से भी ऊपर पैसा खर्च किया, एक आधुनिक मशीन वहाँ पे उपलब्ध करवाई जिससे सात प्रकार के ऑपरेशन हो सकते हैं। और अब मुझे इस बात की खुशी है कि ये अस्पताल अब काम करने लगा है। आपने देखा होगा कि कोविड के समय में भी बहुत बड़ी परेशानी हुई। दो महीने हमने 2020 के बहुत मुश्किल से ये झेले हैं। अनेकों लोग पीड़ित हुए हैं, अनेकों लोग हमारे बीच में नहीं रहे अप्रैल माह और मई माह में। उस दरमियान जो हमारा कोरोनेशन अस्पताल बन करके तैयार हो गया था, वहाँ पे कोविड के पेशेंटों को भर्ती किया गया, अनेकों की जान बचाई गई। मैं उन डॉक्टरों का भी दिल से बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूँगा कि जो इस मिशन में लगे थे, पूरी टीम उनकी इसमें काम कर रही थी।
सर, एक आखिरी सवाल है, आप लोगों का नारा है इस बार साठ पार, क्या लगता है कि साठ पार हो पाएगा और उस साठ पार में राजपुर की सीट भी बीजेपी के हक में होगी?
आ देखिए, भारतीय जनता पार्टी जो कहती है वो करती भी है और जो करती है वो कहती भी है। इसी के निमित्त साठ पार का जो भारतीय जनता पार्टी का नारा है, क्योंकि सत्तावन सीट उत्तराखंड के सम्मानित जनमानस ने भारतीय जनता पार्टी की झोली में दी थी और अब हमने तीन ही सीटें अतिरिक्त मांगी है, यानी कि साठ पार। तो साठ पार का जो नारा है भारतीय जनता पार्टी का वो बुलंद चल रहा है और मुझे उम्मीद है कि उत्तराखंड की जनता एक बार पुनः धामी सरकार पर विश्वास करते हुए हमको पुनः सत्ता में लाएगी। और राजपुर विधानसभा की जनता से भी मैं यही अपील करना चाहूँगा कि यदि मेरे काम पर उनको विश्वास है तो मुझे एक बार पुनः अपना आशीर्वाद प्रदान करेगी।
तो ये थे हमारे साथ विधायक खजान दास जी, जिन्होंने कहा कि इस बार साठ पार के नारे के साथ बीजेपी मैदान में उतरेगी और राजपुर की जनता भी उन्हें फिर जिताकर विधानसभा पहुंचाएगी। तो आपने सुना विधायक खजान दास किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच इस बार उतरेंगे, लेकिन एक बार जरा कांग्रेस के राजकुमार की भी सुन लेते हैं कि आखिरकार वो किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जाएंगे और क्या वो मुद्दे जनता स्वीकारेगी या नहीं। जरा एक नज़र इस पर भी डाल लीजिए। बीजेपी के बाद अब कांग्रेस से भी जान लेते हैं कि आखिरकार उनकी क्या तैयारी है। हमारे साथ पूर्व विधायक राजकुमार जी मौजूद हैं। विधायक जी, सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अब तैयारियों का दौर है, सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अब जनता अपना रिजल्ट आपको बताएगी कि आखिरकार वो आपको कितना पसंद करती हैं। लेकिन ऐसा आपने क्या किया इन पाँच सालों में जो सरकार ने नहीं किया, यहाँ के क्षेत्रीय विधायक ने नहीं किया और आपको वो वोट देकर जिताए?
देखिए, सरकार ने कोई भी काम नहीं किया जो उन्होंने वादे किए थे, जो उनका घोषणा पत्र था, जो उन्होंने कहा था कि नवयुवकों को, बेरोजगारों को रोजगार देंगे, किसानों का ऋण माफ करेंगे, महंगाई को कम करेंगे, मालिकाना हक देंगे मलिन बस्तियों को, नदी रिस्पना और बिंदाल को स्वच्छ बनाएंगे, यहाँ पानी जलाएंगे। इस चार पाँच साल तक चाहे तीन इन्होंने मुख्यमंत्री बदले हो, तीनों झूठ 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 की बातें करते रहे और उन्होंने यहाँ तक भी कहा कि रिस्पना में स्वच्छ पानी चलेगा और सफाई होगी और बहुत सारी घोषणाएं जो कांग्रेस के शासनकाल से चल रही थी वो उन्होंने बंद करने का काम किया है। महंगाई चरम सीमा पे आपने देखा होगा, जो तीन सौ पैंसठ रुपये का सिलेंडर मिलता था आज वो एक हज़ार का मिल पा रहा है। और पेट्रोल डीजल के रेट इतने बढ़ा दिए गए हैं कि हर खाद्य पदार्थ के रेट सारे के सारे बढ़ गए हैं।
ठीक है, महंगाई बहुत बढ़ी, लेकिन हम जानना चाह रहे हैं कि जो राजपुर की जनता है वो कांग्रेस को क्यों चुने, हाथ को क्यों चुने, राजकुमार जी को क्यों चुने?
देखिए, हमने लगातार कांग्रेस शासनकाल से लगातार काम किया है और हारने के बाद भी हमने लगातार काम किया है। और वर्तमान विधायक जो हैं वो जीतने के बाद भी लोगों के सुख दुख में नहीं खड़े हुए और जितनी भी योजनाएं चल रही थी उन्होंने बंद करने का प्रयास किया है। हमने मालिकाना हक देने का शुभारंभ किया था, उन्होंने वो बंद कर दिया है। हमने इंदिरा गांधी रीडेवलपमेंट प्लान को शुरू करा था, उन्होंने वो बंद कर दिया है। हमने शहर के बीचों बीच एक नाले का निर्माण शुरू करा था, उन्होंने वो बंद कर दिया गया है। हमने समाज कल्याण की योजना के अंतर्गत समाज कल्याण में जितने भी योजनाएं गरीब और निर्धन परिवार के लोगों को चल रही थी, उन्होंने वो बंद कर दिया गया है। हम एक परिवार में दो पेंशन दिया करते थे, उन्होंने वो बंद कर दिया है। उन्होंने राशन की दुकान में चीनी और मिट्टी का तेल बंद कर दिया है। उन्होंने बिटिया की शादी के लिए एक लाख रुपए जो अनुसूचित जाति के दिए जाते थे, उन्होंने वो बंद कर दिया गया है। उन, हम बिटिया इंटर पास करती थी, वो उसको हम पचास हज़ार एक लाख रुपए दिया करते उन्होंने वो बंद कर दिया। किसी बहन या किसी माता का पति की डेथ हो जाती थी, उसको हम पचास हज़ार रुपये दिया करते थे एट अ टाइम उसकी आर्थिक मदद के लिए, उन्होंने वो बंद कर दिया गया। इसके साथ साथ नदी रिस्पना और बिंदाल को स्वच्छ करने का उन्होंने कहा था, उन्होंने वो बंद कर दिया गया। ऐसे बहुत सारी योजनाएं हैं महंगाई को लेकर, प्लान को लेकर और व्यापारी भाइयों को लेकर, इनको सारे की सारी योजनाओं को ठप कर दिया है। तो इन्हीं बातों को लेकर, इन मुद्दों को लेकर हम जनता में जा रहे हैं और हम हरेक के सुख दुख में कोविड कार्यकाल में खड़े रहे। कोविड हमारे पास कुछ होते हुए भी नहीं, हमें कोविड कार्यकाल में सबको खाना खिलाने का काम किया है, हमने उनको राशन बांटने का काम किया है, हमने उनको भर्ती कराने का काम किया है, हम उनके सुख दुख में डेथ में जाने का हमने काम किया है। लेकिन ये गूंगी बहरी सरकार सोती रही है और अभी किसी भी मामले में स्वस्थ नहीं होती।
अच्छा, वो तो कह रहे हैं कि उन्होंने स्वास्थ्य सुविधाएं बढ़ाई हैं, एक जिला अस्पताल दिया है, आप लोगों ने कुछ नहीं किया, सुविधा मेडिकल कॉलेज को और बेहतर बनाने की कोशिश की है, उसमें मशीनें लगाने की कोशिश की है। उनका ये भी कहना है, आरोप है आप पर कि आपने हाई टेंशन अपने घरों से तो उतार दी, लेकिन उन लोगों के घरों से नहीं उतारी जिन लोगों को उससे सबसे ज़्यादा नुकसान था।
देखिए, हाई टेंशन एक व्यक्तिगत के घर में नहीं होती, कभी भी हाई टेंशन जाती है तो हजारों लोगों के, सैकड़ों लोगों के घर के ऊपर से जाती है, वो उनकी भूल है। और वो, वो जिस प्रकार कह रहे हैं कि जो उन्होंने दून मेडिकल कॉलेज को बनाया है, दून मेडिकल कॉलेज कांग्रेस ने बनाया है, ओपीडी हमने बनाई है, जिला अस्पताल भी हमने दिया है।
जिला अस्पताल,
ऐसा नहीं है कि हमने घोषणा कर दी थी। गांधी नेत्र चिकित्सालय हमने दिया है। ऐसा नहीं है कि जिला अस्पताल में क्या सुविधाएं दी हैं, कोई भी सुविधाएं नहीं है। आज ऑक्सीजन से लोग मरे हैं, ये किसकी भूल है? ऑक्सीजन क्यों नहीं था हॉस्पिटल में, वेंटिलेटर क्यों नहीं था उनमें, आईसीयू क्यों नहीं था उनमें? हजारों लोगों की मौत की जिम्मेदार है ये भारतीय जनता पार्टी। ऐसे नहीं मरे हैं, छोटी छोटी बातों को लेकर मरे हैं। दवाइयाँ इन पे नहीं थी, बेड इन पे नहीं थे, और यहाँ तक कि इनको आवागमन के लिए गाड़ियाँ तक नहीं थी। तो ऐसे लोग मरे हैं, तो ऐसे बुलाया नहीं जा सकता। लोग 2022 की इंतजार कर रहे हैं और आने वाले समय में अवश्य कांग्रेस सत्ता में आएगी और जितनी भी योजनाएं कांग्रेस जमाने में चल रही थी लगातार उसको चलाने का प्रयास करेगी।
अच्छा, एक सवाल और है कि आम आदमी पार्टी भी इस बार मैदान में, क्या लगता है कि आपका काम खराब करेंगी?
देखिए, आम आदमी पार्टी का मैं कह नहीं सकता, यहाँ आम आदमी पार्टी का कोई ऐसा योगदान नहीं रहा है जो किसी को दिखता हो। और जब सत्ता में सरकार आएगी तभी तो बिजली का बिल माफ़ करेगी, तभी तो पानी का बिल माफ़ करेगी, तभी तो कुछ सुविधाएं देगी। जब आम आदमी पार्टी सत्ता में नहीं आ रही है, यहाँ पर उत्तराखंड क्रांति दल ने जिसने उत्तराखंड बनाया उनकी सीटें नहीं आ पा रही हैं, तो इनकी क्या सीटें आएंगी?
अच्छा, एक आखिरी सवाल है, अगर राजकुमार जी इस बार जीतते हैं तो राजपुर की जनता के लिए क्या बड़ी सौगात देंगे?
देखिए, हम जीते, हम पूरी जितनी बंद पड़ी ठप पड़ी योजनाओं को चलाने का काम करेंगे, व्यापारी भाइयों को को आगे बढ़ाने का काम करेंगे, इंदिरा गांधी रीडेवलपमेंट प्लान, जिसमें हजारों गाड़ियों की पार्किंग है, जिसमें हजारों दुकानें लोगों को मिलनी है, जिसमें मॉल बनना है, जिसमें और सुविधाएं मिलनी है, हम उसको देने का काम करेंगे। शहर के बीचों बीच में ड्रेनेज और उस गंदे नाले को हम पाटने का काम करेंगे। नदी रिस्मर और बिंदाल में हम स्वच्छ करेंगे, हम वहाँ पे पुस्ते बनाने का काम करेंगे। और उसके साथ साथ जो हमने मलिन बस्तियों में मालिकाना हक देने का वादा किया था और जो हमने योजना चलाई हुई थी, जिन दो चार सौ लोगों को हमने मालिकाना हक दे भी दिया था, उसको हम चलाने का काम करेंगे। महंगाई को कम करने का काम करेंगे, बेरोजगारों को रोजगार देने का काम करेंगे, किसान भाइयों का ऋण माफ करने का काम करेंगे। इन सभी योजनाओं को लेकर हम आगे बढ़ेंगे।
चलिए धन्यवाद सर। तो ये थे हमारे साथ विधायक राजकुमार जी, यानी कि पूर्व विधायक हैं कांग्रेस के, और इस बार फिर से वो अपनी तैयारियां करते हुए नजर आ रहे हैं और डोर टू डोर कैंपेन करते हुए भी नजर आ रहे हैं। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि इस बार यदि उनकी सरकार आती है या उनको एक बार फिर से राजपुर में जीत कर विधायक विधानसभा पहुंचते हैं वो, तो कहा जा सकता है कि वो विकास कार्य करेंगे, ऐसा उनका कहना है। लेकिन देखना होगा कि 2022 में कौन विधानसभा राजपुर विधानसभा सीट की तरफ से पहुंच पाता है। तो आपने सुना भाजपा और कांग्रेस दोनों के ही प्रत्याशी, जी हाँ, विधायक खजान दास और पूर्व विधायक राजकुमार ने किन किन मुद्दे को लेकर जनता के बीच जाने का फैसला लिया है। लेकिन फैसला इस बार राजपुर की जनता करेगी और वो दिन होगा 14 फरवरी का, जिस दिन वो मतदान करेंगे और अपने नेता को चुनेंगे। लेकिन इंतजार ये भी है कि 10 मार्च, जी हाँ, 10 मार्च का वो दिन है जिस दिन राजपुर की जनता को ये पता चल जाएगा कि उनका अगला नेता कौन है और किस नेता पर वो भरोसा करके विधानसभा तक पहुंचाएंगे। ऐसे ही और भी विधानसभाओं की जानकारी आपको देते रहेंगे। तब तक हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।